हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel GS crazy world. मैं गौरव श्रीवास्तव आज फिर एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने प्रस्तुत हुआ हूँ अलंकार। और अलंकार में आज हम बात करेंगे अनुप्रास अलंकार की। तो अनुप्रास अलंकार के जो भेद होते हैं उस पर हम बात करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत कन्फ्यूजन होता है बच्चों को कि इसके भेद जो है छेका, श्रुत्या, लाटा, ये सब ये सब हम आज देखेंगे डिटेल से, बहुत ही अच्छे से ट्रिक के साथ समझेंगे। एक बार आप वीडियो देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो स्टार्ट करते हैं, लेट्स, ठीक है। अलंकार चलते हैं। अलंकार को तो आपको पता ही होगा कि काव्य की जो सौंदर्यता को बढ़ाते हैं वो अलंकार होते हैं, ठीक है। काव्य की शोभा बढ़ाते हैं। जैसे मनुष्य में, मनुष्य जो होता है, लड़कियां हैं या ह्यूमन बीइंग जो भी हैं, जो गहने पहन लेते हैं तो उनकी सौंदर्य बढ़ जाती है, सोना चांदी पहन लेते हैं। इसी तरह काव्य में जो सौंदर्य उसको बढ़ाया जाता है उसे अलंकार कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। इसके जो है मुख्यतः जो है शब्द अलंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार होते हैं। फिर शब्द अलंकार के जो है भी भेद होते हैं, अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, पुनरुक्ति अलंकार और वक्रोक्ति, ठीक है। तो आज हम विशेष तौर पे अनुप्रास अलंकार के भेद के बारे में बात करेंगे। चलिए आगे चलते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं। अनुप्रास अलंकार, अनुप्रास अलंकार के पांच भेद होते हैं। नंबर एक छेका अनुप्रास, ठीक है, छेका, छेका अनुप्रास, वृत्त्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास और लाटा, लाटा अनुप्रास और अंत्यानुप्रास, ठीक है। तो देखते हैं आज जैसे छेका अनुप्रास है, छेका अनुप्रास ये देख रहे हैं आप लोग, छेका अनुप्रास, छेका अनुप्रास के ट्रिक अच्छे से इसको समझेंगे कि वर्ण की आवृत्ति दो बार होती है। छेका अनुप्रास में क्या होता है, वर्ण की आवृत्ति दो बार होती है। गुरुपद रज मृदु मंजुल, तो देखिए इसमें जो है माँ शब्द की जो है दो बार आवृत्ति हुई है, जो माँ वर्ण है वो दो बार आया है। गुद पद रज मृदु मंजुल, तो वृत्त्यानुप्रास। फिर नेक्स्ट चलते हैं, ये आपको समझ आ गया होगा। छेकानुप्रास में क्या होता है, वर्ण की दो बार आवृत्ति होती है, वर्ण की दो बार आवृत्ति होती। तो वृत्तानुप्रास पे आते हैं। वृत्तानुप्रास में क्या होता है कि वर्ण की आवृत्ति तीन या अधिक बार होती है। वर्ण की आवृत्ति क्या होती है, तीन या अधिक बार होती है। तो वृत्तिया में देखेंगे कि वर्ण की आवृत्ति जो है तीन या अधिक बार होती है। जैसे हमारे हरि हारिल की लकड़ी, तो हा वर्ण की आवृत्ति देख रहे हैं आप तीन बार हो रही है। एक हा हमारे में हो गया, एक हरी में हो गया, एक हारिल में हो गया, तो तीन बार जो है हा शब्द की आवृत्ति होती है, ठीक है। तो वृत्त्यानुप्रास में क्या होता है कि वर्ण की आवृत्ति तीन या इससे अधिक बार होती है, तो वहाँ पे वृत्त्यानुप्रास होता है। फिर आगे चलते हैं श्रुत्यानुप्रास में। श्रुत्यानुप्रास में क्या होता है, एक वर्ण के वर्णों की आवृत्ति होती है। इसमें क्या होता है कि एक वर्ण के, एक वर्ण के वर्णों की आवृत्ति होती है। इसमें एक वर्ण के, ये श्रुत्यानुप्रास में एक वर्ण के वर्गों की आवृत्ति होती है, ये आप देखेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, इसका उदाहरण देखते हैं। दीनांत था थे दीनानाथ डूबते सधेनु आते गृह ग्वाल बाल थे। तो इसमें देखिए एक वर्ण की आवृत्ति कई बार हो, जैसे दीनांत, दीनानाथ, दादा शब्द देखिए आ रहा है, हैं, उसके बाद डूबते ता शब्द आ रहा है, ठीक है, दीनांत में भी ता है, दीनानाथ में है, उसके बाद सधेनु आते ता आ गया, ठीक है। इसमें देखिए वर्णों की जो है आवृत्ति हो रही है, ये हो गया आपका श्रुत्यानुप्रास। श्रुत्यानुप्रास में क्या होता है कि इसमें जो है वर्णों की आवृत्ति होती है। आगे चलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा, एकदम बहुत आसान ट्रिक है। लाटानुप्रास, लाटानुप्रास में क्या होता है, लाटानुप्रास में देखते हैं, लाटानुप्रास में तो उपवाक्य की आवृत्ति होती है, लाटानुप्रास में उपवाक्य की आवृत्ति होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आ गया है, ये एग्जाम्पल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पूत सपूत तो का धन संचय, पूत कपूत तो का धन संचय। तो इसमें क्या है कि देखिए पूत सपूत है, पूत सपूत तो देखिए सपूत ये है और कपूत ये है, देखिए दोनों की जो है आवृत्ति हो रही, उपवाक्य की आवृत्ति हो रही है, सपूत है इधर कपूत है, ठीक है। देखिए पूत सपूत तो का धन संचय, पूत कपूत तो का धन संचय, देखिए दोनों की आवृत्ति हो रही वाक्यों की, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर अंत्यानुप्रास आते हैं। अंत्यानुप्रास देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, अंत्यानुप्रास भी कई बार एग्जाम में आ गया है। अंतरानुप्रास तो वाक्य के अंत में तुकांत शब्द पाए जाते हैं, ये तो एकदम सिंपल है। वाक्य के अंत में क्या होता है, तुकांत पाए जाते हैं। तुकांत का मतलब जैसे जितने गुण सागर नागर हैं, कहते यह बात उजागर है। तो देखिए यहाँ जैसे नागर है और यहाँ उजागर है, तो दोनों में गर है, गर है आ रहा है, तो ये देखिए दोनों का तुकांत, ये इसमें जो है नागर है, इस इसमें नागर है और इसमें क्या है, नागर हो गया, ये उजागर हो गया। देखिए दोनों का जो है तुक मिल रहा है, जितने गुण सागर नागर हैं, कहते यह बात उजागर है। तो I hope ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अनुप्रास के भेद, छेकानुप्रास, वृत्तानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास, लाटानुप्रास और अंत्यानुप्रास। तो आज के बाद आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें, I hope. तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.